हेलो बच्चों, जैसे कि SSC CGL का वैकेंसी आ चुकी है और आप लोग फॉर्म फिलअप करना स्टार्ट भी कर दिए होंगे, तो मैंने सोचा क्यों नहीं SSC से रिलेटिव, जब SSC ने रीजनिंग का इतना इंपॉर्टेंट दे दिया तो रीजनिंग के बिहाफ पे हम क्या करेंगे, डे बाय डे कुछ ऐसा स्पेशल ट्रिक आपके सामने लेके आएंगे ताकि आपको क्वेश्चन को सॉल्व करने में बेहतर लगे। ठीक है, तो चलिए आज की classes को हम लोग क्या करते हैं, आगे करते हैं। तो आज की classes को आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल्स के न्यू सब्सक्राइबर हो तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और अपने दोस्तों के बीच भी क्या करो, शेयर करो। तो अक्सर आप लोग देखोगे, अक्सर आप लोग देखोगे कि जैसे कि ये वाला क्वेश्चन जो दिखाई दे रहा है SSC के प्रीवियस ईयर का ही कुछ क्वेश्चंस मैंने लिया हूं, उसी में से एक है। ठीक है, तो अक्सर क्या होता है कि कुछ बच्चे होते हैं कि इस तरह क्वेश्चंस में वो ज्यादा समय ले लेते हैं और उसके पश्चात भी वो क्या करते हैं, उसका आंसर ठीक से दे नहीं पाते हैं। ठीक है, जो समस्या थोड़ा सा बनता चला जाता है। तो आज की क्लास में हम लोग सीखेंगे कि इस तरह का अगर क्वेश्चन दे दिया जाए तो उसको कम से कम समय में कैसे डील कर सकें। ठीक है, तो हमेशा एक चीज को याद रखो, देखो आपको बोला क्या जा रहा है, pointing to a photograph a boy, मतलब एक क्या है, एक फोटोग्राफ है और वो फोटोग्राफ किसका, एक बॉय का है। ठीक है ना, सुरेश सेठ मतलब सुरेश बोल रहा है। ठीक है, चलिए, तो पॉइंटिंग जिस पर किया जाता है हमेशा याद रखेंगे, जिस पर हम लोग पॉइंटिंग करते हैं अक्सर उसके लिए ही या तो क्या लगाते हैं, सी लगाते हैं। ठीक है, तो अक्सर ये पॉइंटिंग किस पर कर रहा है, बॉय पर किया जा रहा है, तो इस बॉय के लिए वो क्या लगाएगा, ही लगाएगा। क्लियर है। अब जो बोलता है, देखिए बोलने वाला अक्सर जो होता है, जो बोलता है वो अक्सर अपने लिए क्या लगाता है, माई लगाता है। ठीक है, तो इसे बोलने वाला पर्सन कौन है, सुरेश है, तो सुरेश अपने लिए क्या लगाएगा, माई लगाएगा। और अपने आप को हमको माई के अकॉर्डिंग टू जानना है। ठीक है, अब उसके बाद यहां देखेंगे, अब यहां से आपका क्वेश्चन स्टार्ट होता है और यहां पर क्या होता है, ये खत्म होता है। ठीक है, तो आपने देखा कि सेंटेंस में आपका क्या दिखाई दे रहा है, ऑफ दिखाई दे रहा है। तो सेंटेंस में क्या दिखाई दे रहा है, ऑफ दिखाई दे रहा है। जब भी सेंटेंस में आपका ऑफ दिखाई दे, क्या दिखाई दे, सेंटेंस में अगर आपका ऑफ दिखाई दे तो हमेशा पढ़ना किधर से, पढ़ना होगा आपके पीछे से, मतलब बैक से पढ़ना स्टार्ट करोगे। ठीक है, और बैक से कहां से पढ़ना स्टार्ट करोगे, जहां पर माई दिया है, जहां माई दिया है वहां से पढ़ना स्टार्ट करोगे। तो आपके सेंटेंस में आपका ऑफ दिया है। अब देखो माई कहां दिया है, माई यहां दिया है, माई यहां दिया है कि नहीं। चलो अब यहां पर ही, तो यहां पर ही के लिए ही इंडिकेट किस पर क्या था, हमको बोले थे जिसके लिए वो पॉइंट करता है उसी के लिए ही और सी इंडिकेट करता है। तो ही किसके लिए बोला जा रहा है, इस बॉय के लिए बारे में बोला जा रहा है। ठीक है ना। अब अपने को माई से पढ़ना है तो माई से पूछेंगे कि माई वाला पर्सन कौन है, तो माई वाला पर्सन कौन निकल रहा है, सुरेश निकल रहा है। सुरेश निकल रहा है ना, माई वाला पर्सन क्या निकल रहा है, सुरेश निकल रहा है। जब माई वाला पर्सन अगर सुरेश निकल रहा है तो अपने आप को सुरेश मान लेना है। क्या मान लेना है, सुरेश मान लेना है।
तो आपको हमेशा क्या करना, पीछे से पढ़ना है, तो पीछे से कहां से पढ़ेंगे, जहां से माई दिया तो नंबर वन इसको पढ़ेंगे, ठीक है, नंबर वन इसको पढ़ेंगे, फिर नंबर ऑफ टू इसको पढ़ेंगे, ठीक है, अब नंबर ऑफ थ्री इसको पढ़ेंगे और नंबर ऑफ थ्री ही इस ही को डिनोट करेगा, नंबर ऑफ थ्री इस ही को डिनोट करेगा। तो अपने आप को क्या मान लिए, सुरेश मान लिए। जब अपने आप को सुरेश मान ले तो हम सुरेश हो गए। तो अगर सुरेश का मम्मी होगा तो मेरा मम्मी, तो मेरा मम्मी, तो मेरा मम्मी का इकलौता बेटा, देखो मेरा मम्मी का इकलौता बेटा अगर देखा जाए तो मेरा मम्मी का इकलौता बेटा क्या हो गया, हम खुद होंगे। जब हम यहाँ पर हम खुद होंगे, जब हम यहाँ पर खुद होंगे, तो जब यहाँ पर हम खुद हो गए तो उसके बाद क्या निकला, मेरा बेटा निकल रहा है, तो मेरा बेटा निकल रहा है, तो ये मेरा बेटा निकल रहा है, तो ही वाला पर्सन क्या निकल रहा है, तो ही वाला पर्सन मेरा सन निकल रहा है, सन निकल रहा है कि नहीं, तो ही वाला पर्सन मेरा सन निकल रहा है। तो अगर ही वाला पर्सन मेरा सन निकल रहा है तो हम उसके क्या निकलेंगे, फादर निकलेंगे, फादर। हम उसके क्या निकलेंगे, फादर निकलेंगे। अगर हम उसके फादर निकलेंगे तो बहुत सारे बच्चे के ये कंफ्यूजन होगा कि सर सुरेश के आधार पर आप अपना जेंडर क्यों क्लियर कर लिए। देखियो एग्जाम का जो पैटर्न होता है वो एग्जाम के अकॉर्डिंग टू चेंज होता है। जैसे अगर बैंकिंग स्टूडेंट होता तो सुरेश को मेल और फीमेल दोनों मान लेता, दोनों उसको एक हो सकता है। लेकिन SSC एस्पिरेंट का जो एग्जाम होता है उसमें अक्सर नाम के आधार पर क्या होता है, जेंडर क्लियर कर दिया जाता है, ठीक है। तो नाम के आधार पर इसमें जेंडर क्लियर हो, हो जाता है, हमेशा याद रखेंगे। तो इसमें देखेंगे माई वाला पर्सन कौन है, माई वाला पर्सन हम निकला और हम कौन हो गए, सुरेश हो गए। जब हम सुरेश हो गए तो अगर हम फादर हम निकले तो सुरेश भी क्या निकलेगा, उसका फादर निकलेगा। तो पूछा how is Suresh related, Suresh का क्या निकलेगा, फादर। तो D is the right answer हो गया, ठीक है। तो इसी तरह क्वेश्चन को, इसी तरह क्वेश्चंस को जानने के लिए हमारे चैनल्स को क्या कीजिएगा, लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए।